चलो बच्चों, तो आज हम लोग GUJARATI GRAMMAR का एक दूसरा नया पॉइंट देखें, जो पॉइंट का नाम है વિશેષણ। વિશેષણ जिसे हम लोग इंग्लिश में कहते हैं एडजेक्टिव। तो વિશેષણ का प्रॉपर मीनिंग क्या कहते हैं? વિશેષણ वो शब्द कहलाता है, वो वर्ड कहलाता है जो कोई भी नाम में, या इंग्लिश में कहो कोई भी नाउन, नाउन कहते हैं ना, a name of person, place और थिंग, तो कोई भी नाम या कोई भी नाउन को डिस्क्राइब करता हो, वो नाम कैसा है वो अगर डिस्क्राइब करता हो, वो एक्स्ट्रा वर्ड जो यूज होते हो उन एक्स्ट्रा वर्ड्स को વિશેષણ कहते हैं। सिंपल में વિશેષણ मतलब जो नाम को बढ़ावा देता हो, जो नाम को बढ़ाकर बताता हो, तो वो વિશેષણ कहलाता है। एक एग्जाम्पल दूं अगर, तो एक एग्जाम्पल ऐसे आता है जैसे कि विशाल घर, जैसे कि एग्जाम्पल विशाल घर, तो घर तो है, घर नाम है, ठीक है ना, वो नाउन हुआ, वो नाम है, लेकिन घर कैसा है तो विशाल, बहुत बड़ा है, ठीक है ना, वो उसे डिस्क्राइब किया ना, विशाल घर, तो ये विशाल वो क्या कहलाया, વિશેષણ कहलाया, ठीक है। जैसे कि ये लिख सकते हैं ડાહ્યો છોકરો, तो छोकरो तो है, वो नाम छोकरो है, लेकिन कैसा है, ડાહ્યો, बरोबर ना। तो ये ડાહ્યો जो एक्स्ट्रा वर्ड उस नाउन के साथ, उस नाम के साथ लगते हैं, उन वर्ड को हम लोग क्या कहते हैं, વિશેષણ कहते हैं, बरोबर। जैसे कि ત્રણ શહેર, ત્રણ शहर, तो शहर तो हैं लेकिन कितने शहर हैं, ત્રણ। ये ત્રણ वो भी क्या हुआ, વિશેષણ हुआ। नाम को डिस्क्राइब करता हुआ जो वर्ड उसके साथ यूज होता है उस वर्ड को हम लोग क्या कहते हैं, વિશેષણ। अब वो जो डिस्क्राइब करता हुआ वर्ड है वो वर्ड कोई भी हो सकता है, वो भले उस डिस्क्रिप्शन में उस वर्ड की क्वालिटी बताता हो कि जैसे कि ડાહ્યો છોકરો, तो उसकी क्वालिटी बताता हो, भले उसकी क्वांटिटी बताता हो कि भाई विशाल घर, विशाल तो वैसे क्वालिटी हुई, लेकिन आ, जैसे एक दूध के बारे में अगर कहें तो घणું दूध है ना, या વધારે दूध, तो વધારે वो उसकी क्वांटिटी बताता हो, ठीक है ना, कोई नंबर्स बताते हो जैसे ત્રણ શહેર, तो नाम को डिस्क्राइब करता हुआ कोई भी वर्ड हो ना, उस वर्ड को हम लोग क्या कहते हैं, વિશેષણ कहते हैं। अब हमें जो यहाँ पर देखना है ना, वो વિશેષણ के कुछ प्रकार देखने हैं, मतलब कि વિશેષણ के टाइप्स देखने हैं, उसके प्रकार देखने हैं। अब વિશેષણ के प्रकार अलग-अलग तरह से बनते हैं। एक बनता है રચનાના આધારે વિશેષણ, રચનાના આધારે मतलब on the basis of formation.
On the basis of formation, formation के हिसाब से रचना ना आधारे विशेषण, तो उसके दो प्रकार आते हैं। और दूसरा विशेषण का प्रकार आता है, वो आता है कार्यना आधारे विशेषण। कार्यना आधारे मतलब कि on the basis of working, उसकी वर्किंग के हिसाब से कार्यना आधारे विशेषण, तो उसमें भी विशेषण के अलग प्रकार आते हैं, बरोबर ना। हमें यहाँ पर ये विशेषण के प्रकार समझने हैं। तो जैसे सबसे पहले रचना ना आधारे विशेषण, पहले ये समझे, ठीक है ना। मैंने यहाँ पहले ही लिख दिया है, यहाँ पर समझे पहले कि रचना ना आधारे विशेषण मतलब फॉर्मेशन के हिसाब से विशेषण के दो प्रकार आते हैं। एक आता है विकारी विशेषण और दूसरा अविकारी विशेषण। फॉर्मेशन के हिसाब से ये दो टाइप, विकारी और अविकारी। तो पहले दोनों का मीनिंग समझे ना। विकारी विशेषण मतलब वो विशेषण कहलाता है, वो शब्द जो हर नाउन के हिसाब से, हर नाम के हिसाब से बदलते रहते हो, चेंज होते रहते हो, बरोबर ना। हर नाम के हिसाब से जो चेंज होता रहता हो तो उसे विकारी विशेषण कहते हैं, और जो हर नाम के हिसाब से चेंज न होता हो तो उसे अविकारी विशेषण कहते हैं। एग्जाम्पल के थ्रू समझे कि जैसे नाम के हिसाब से हमेशा बदलता रहता हो तो उसे विकारी विशेषण कहते हैं। जैसे इसका एक एग्जाम्पल दूं, जैसे नाना, भाई नाना बाड़को, सब बच्चों के लिए कहा गया तो उसे कहा जाएगा नाना बाड़को। अब खाली एक ही हो तो नानू बाड़क, बरोबर ना, नानू बदल गया ना। अगर कोई लड़के के बारे में कहा जाए तो नानो छोकरो, कोई लड़की के बारे में कहा जाए तो नानी छोकरी, बरोबर ना। कोई नॉन लिविंग थिंग के बारे में कहा जाए तो नानी टेबल। तो हर एक के हिसाब से ये चेंज होता है ना, नाना, नानो, नानी, बरोबर। तो जो वर्ड हर नाउन के हिसाब से, हर नाम के हिसाब से बदलता रहता हो ना, तो उसे विकारी विशेषण कहते हैं। जो हर नाम के हिसाब से चेंज होता हो वो विकारी विशेषण। जैसे दूसरा भी एग्जाम्पल आता है, जैसे लांबो, तो लांबो छोकरो, लांबी छोकरी, लांबू झाड़, बरोबर। हर नाम के हिसाब से उसका वर्ड चेंज होता रहेगा, तो इसलिए उसे क्या कहते हैं, विकारी विशेषण कहते हैं। कि जैसे यहाँ पर एक लिखा था डाह्यो, तो डाह्यो छोकरो, डाही छोकरी। अगर पूरे गांव के बारे में कहा कहना हो तो डाहियो गांव, है ना, डाहियो गांव ऐसे कहा जाएगा ना। तो डाह्यो, डाही, डाहियो, सबके हिसाब से चेंज होगा ना, हर नाम के हिसाब से वो वर्ड चेंज होता रहेगा, तो ऐसे वर्ड को कहते हैं विकारी विशेषण। और जो नाम के हिसाब से चेंज न होता हो तो उसको कहते हैं अविकारी विशेषण, ठीक है ना, जो नाम के हिसाब से बदलता न हो। जैसे कि ये है विशाल, यहाँ पर एक ये लिखा ना विशाल घर, तो अब ये विशाल ये किसी के भी साथ चेंज नहीं होगा कि विशाल घर, घर के लिए भी विशाल पर्वत के लिए बोलना हो तो विशाल पर्वत, तो भी वही, झाड़ के लिए बोलना हो तो विशाल झाड़, बरोबर ना, सबके लिए सेम ही रहेगा। जैसे एक वर्ड आता है इसमें अविकारी विशेषण में होशियार, एक वर्ड आता है होशियार। अब होशियार वो किसी के लिए भी कहो, कोई लड़के के लिए कहो होशियार छोकरो, लड़की के लिए कहो होशियार छोकरी, पूरे गांव के लिए कहो होशियार गांव, किसी के भी लिए कहो वो चेंज नहीं होगा, होशियार वही वर्ड रहेगा। समझ आ रहा है ना? तो जो हर नाम के हिसाब से चेंज न होता हो तो उसे कहते हैं अविकारी विशेषण, और जो हर नाम के हिसाब से बदलता रहता हो, चेंज होता रहता हो, तो उसे हम लोग कहते हैं विकारी विशेषण। आप समझ में आ रहा है पॉइंट? ठीक है ना? तो ये हुआ रचना ना आधारे, फॉर्मेशन के हिसाब से ये दो टाइप हुए, विकारी और अविकारी विशेषण। सिंपल सा है, खाली माइंड में रखना, कभी एग्जाम में भी पूछे तो खाली माइंड में इसकी डेफिनेशन भी याद होगी ना तो भी क्लियर हो जाएगा कि हाँ अगर ये सबके हिसाब से चेंज होता है और कुछ नहीं ना, तो एग्जाम में है ना उस वर्ड को कोई भी मेल और फीमेल के साथ चेक करके देख लिया करो। भाई लांबो छोकरो, लांबी छोकरी, तो लांबो लांबी चेंज हो रहा है तो मतलब विकारी विशेषण। अगर होशियार वर्ड हो, भाई होशियार छोकरो, होशियार छोकरी, होशियार वर्ड चेंज नहीं हो रहा है तो वो अविकारी विशेषण, बरोबर ना? ऐसे सिंपल सा याद रखा करो उसमें। तो ये रचना ना आधारे जैसे विशेषण के प्रकार देखे ना, वैसे ही दूसरा आता है कार्य ना आधारे विशेषण ना प्रकार। कार्य ना आधारे मतलब के on the basis of working, working के बेस पर। तो वर्किंग के बेस पर विशेषण के पांच प्रकार आते हैं। सबसे पहला विशेषण वो आता है गुणवाचक विशेषण। गुणवाचक मतलब जो शब्द, विशेषण मतलब ये एक शब्द ही कहलाया है ना, जो नाउन को डिस्क्राइब करता हो वो एक शब्द। तो जो शब्द उस नाउन की क्वालिटी बताता हो, क्या बताता हो? क्वालिटी, गुण बताता हो, तो उसे गुणवाचक विशेषण कहते हैं, बराबर ना। कोई भी नाउन है, कोई भी नाम की क्वालिटी बताता हो अगर, तो उस विशेषण को हम लोग क्या कहते हैं? गुणवाचक विशेषण। जैसे कि शब्द आते हैं ना उसमें सुंदर, खराब, चोखू, ऊंचू, काड़ू, जाड़ू, ये सब शब्द हैं। तो ये सब क्या बताते हैं? गुण बताते हैं। भाई सुंदर फूल, तो फूल तो है लेकिन कैसा है? सुंदर, ये उसकी क्वालिटी बताई उन्होंने, गुण बताया, बरोबर ना। जैसे खराब, तो खराब मैदान, मैदान तो है लेकिन कैसा है? खराब है, ये उसकी क्वालिटी बताई उन्होंने। जैसे चोखू, तो चोखू घर, घर तो है लेकिन कैसा है? एकदम साफ। तो कोई भी नाम की जो क्वालिटी बताता हो, गुण बताता हो, तो उस शब्द को हम लोग क्या कहते हैं? गुणवाचक विशेषण।
बरोबर। फिर दूसरा प्रकार आता है, वो आता है संख्यावाचक विशेषण। संख्यावाचक मतलब कि जो विशेषण कोई पर्टिकुलर नंबर बताता हो, नाम को कोई भी नंबर में डिस्क्राइब करता हो तो उसे संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। जैसे यहाँ पे नहीं लिखा था त्रण शहर, तो शहर तो है लेकिन कितने हैं? त्रण, बरोबर। तो ये तीन नंबर दिया हुआ है तो इसलिए वो त्रण वो क्या कहलाएगा? एक तरह का संख्यावाचक विशेषण कहलाएगा, बरोबर ना। जैसे यहाँ पे लिखा था डाह्यो छोकरो, तो डाह्यो वो उसकी क्वालिटी बताता है, बरोबर, गुण बताता है, तो वो डाह्यो क्या कहलाएगा? गुणवाचक विशेषण, बरोबर ना। जैसे ये विशाल घर, ऐसे ही एग्जाम्पल जो लिखा था विशाल, ये भी क्वालिटी बता रहा है, तो इसलिए ये भी क्या कहलाता है? गुणवाचक विशेषण। और जो संख्या बताता हो तो वो संख्यावाचक विशेषण। अब संख्या में भी अलग अलग आती है, संख्या में भी सादी संख्या, क्रमिक संख्या और संख्यांशवाचक। तो सबसे पहले सादी संख्या क्या? सादी संख्या मतलब जो सिंपल नंबर्स आते हैं वो एक बे त्रण चार, सिंपल नंबर दिए हुए हो वो। तो जैसे इसमें ना त्रण शहर, त्रण घर, बरोबर, सिंपल नंबर अगर दिए हुए हो तो उसे सादी संख्या कहते हैं, वो भी इसमें ही आता है संख्यांशवाचक। तो कभी सिंपल नंबर नहीं तो क्रमिक संख्या दी गई होती है, वो भी संख्यांशवाचक विशेषण ही कहलाता है। क्रमिक संख्या दी गई हो, क्रमिक मतलब पहलू, बीजू, त्रीजू, प्रथम, द्वितीय, ऐसे आते हैं ना, बरोबर। ऐसे अगर मैं बोलूं कि आ मारू पहलू घर छे, आ मारू पहलू घर छे, तो घर तो है लेकिन कैसा? पहला घर है, तो पहलू ये भी तो एक नंबर ही हुआ ना, तो इसलिए उसे क्या कहेंगे? संख्यावाचक विशेषण कहेंगे, बरोबर। क्रमिक संख्या हो, पहलू, बीजू, त्रीजू, चौथू, पांचमू, या प्रथम, द्वितीय, तृतीय, ऐसे अगर शब्द हो तो वो भी संख्या ही बताते हैं। या दूसरा आता है संख्यांशवाचक। संख्यांशवाचक मतलब जो पूरी संख्या नहीं लेकिन संख्या का एक पार्ट बताता हो, संख्या का पार्ट बताता हो, जैसे कि सवा, पा, अर्धु, पौणु, ये सब संख्या के अलग अलग पार्ट है ना, बरोबर ना। सवा वो पूरा नहीं, पता है ना सवा मतलब कि भाई सवा पार्ट है उसका, जैसे पा, अर्धो, तो ये सब ये सब संख्या के पार्ट हैं, संख्यांश कहलाते हैं। ये संख्यांश संख्या के पार्ट हैं, तो ये भी क्या कहलाया? संख्यावाचक विशेषण ही कहलाया। इन शॉर्ट, नाम के आगे अगर कोई भी संख्या दी गई हो ना, भले वो नॉर्मल संख्या हो, क्रमिक हो कि संख्यांश हो, कोई भी हो, उसे हम लोग क्या कहेंगे? संख्यावाचक विशेषण कहेंगे।
फिर दूसरा विशेषण का प्रकार आता है, उसे कहते हैं जत्थावाचक विशेषण। जत्थावाचक विशेषण, जत्था मीन्स क्वांटिटी कहलाती है। जनरली ऐसी चीज़ें जिसे हम लोग काउंट नहीं कर पाते, अनकाउंटेबल थिंग्स हो, बरोबर, जैसे सिर्फ क्वांटिटी में बताया जाता हो, जत्था मतलब क्वांटिटी में बताया जाता हो, तो ऐसे शब्दों को जत्थावाचक विशेषण कहते हैं, बरोबर ना। कि जैसे गुणवाचक विशेषण वो आता है क्वालिटी, वो क्वालिटी बताता है। जत्थावाचक विशेषण वो क्या बताता है, क्वांटिटी, क्वांटिटी बताता है वो, बरोबर ना। तो जत्थावाचक विशेषण जैसे उसमें शब्द आते हैं बहु, घणु, थोड़ू, ओछू, વધારે एटसेट्रा, ये सब शब्द जत्था मतलब कि क्वांटिटी बताते हैं। जैसे थोड़ू दूध, વધારે पानी। अब ऐसी चीज़ें जनरली, जनरली बोल रहा हूँ कि उसको काउंट नहीं की जाती, अनकाउंटेबल थिंग्स होती हैं, तो इसलिए उसे जो डिस्क्राइब करना हो तो उसे जत्थावाचक विशेषण के थ्रू डिस्क्राइब करते हैं। समझ आ रहे हैं ना बात। उसके बाद दूसरा आता है, वो आता है मात्रा सूचक विशेषण। तो मात्रा सूचक मतलब क्या, अगर सिंपल मीनिंग समझो ना तो मात्रा का मतलब होता है कोई एक लिमिट, लिमिट कहलाती है यहाँ पर मात्रा सूचक विशेषण। मतलब जो शब्द कोई भी एक पर्टिकुलर थिंग या पर्टिकुलर सिचुएशन की लिमिट बता देता हो तो उसे हम लोग मात्रा सूचक विशेषण कहते हैं। जैसे कि साव, तद्दन, आचू, घेरू, वो आता है ना कि जैसे वो कहते हैं ना कि साव खराब, खराब तो है ही लेकिन कैसा, साव तद्दन खराब, कि एकदम जो लिमिट बता देता हो, ठीक है ना, आखिरी लिमिट बता देता हो, तो उसे हम लोग मात्रा सूचक विशेषण में मानते हैं। अरे ना बात समझ में, उसमें ये शब्द आते हैं ना साव, तद्दन, आचू, घेरू। और दूसरा आता है, वो आता है सार्वनामिक विशेषण। सार्वनामिक तो सर्वनाम मतलब कहते हैं कि प्रोनाउन, इंग्लिश में हम लोग उसे प्रोनाउन कहते हैं, जो नाउन की जगह पर यूज होता हो। हम लोग इंग्लिश में वो कहते हैं ना, जैसे अगर कोई लड़के का नाम ना लिखना हो तो हम ही लिखते हैं, ही, तो वो प्रोनाउन कहलाए। कोई लड़की का नाम ना लिखना हो तो शी लिखते हैं, ठीक है ना। तो वैसे ही GUJARATI में उसे हम लोग कहते हैं सर्वनाम। तो जब कोई सर्वनाम का विशेषण की तरह यूज होता हो ना, तो उसे सर्वनामिक विशेषण कहते हैं। जैसे उसमें शब्द आते हैं मारू, तारू, आपणु, तेनु, ये सब सर्वनाम आते हैं। जैसे मारू घर, तो घर तो है लेकिन किसका, मारू घर, my house, बरोबर ना। कि तारी पेन, तो पेन तो है लेकिन किसकी, तुम्हारी, your pen, your या तारी पेन, तो वो तारी, ये क्या कहलाया, सर्वनामिक विशेषण।
समझ आ रही है ना बात? है तो ये सब विशेषण के प्रकार कहलाए, वो किसके हिसाब से? कार्य के हिसाब से, ठीक है ना। तो विशेषण मतलब एडजेक्टिव कहलाता है, जो नाम को डिस्क्राइब करता हो, और उसके रचना के आधार पर ये दोनों विशेषण होते हैं, विकारी और अविकारी विशेषण। और कार्य के हिसाब से उसके ये पांच प्रकार आते हैं विशेषण के। क्लियर हो रहा है ना पॉइंट? तो इसे अच्छी तरह से देखो, छोटा सा ही पॉइंट था, इसे अच्छी तरह से देखो। और आपकी टेक्स्ट बुक में भी जो ये दिए हुए हैं टॉपिक, उस टॉपिक को एक बार अच्छी तरह से रीड कर लो, तो आपके माइंड में ये और अच्छी तरह से क्लियर हो जाएगा, ठीक है ना। आपके एग्जाम में भी ये इसी तरह से ही पूछते हैं कि आपको कोई शब्द दिया गया होगा, जैसे यहाँ पर विशाल शब्द है, विशाल घर, तो ये ऐसे कोई शब्द दिया गया होगा और आपको प्रकार पूछेंगे कि भाई इसमें से बताओ इन पांच में से वो कौन सा प्रकार है, बरोबर ना। नंबर दिए गए हो तो संख्यावाचक, क्वालिटी बताता हो तो गुण, क्वांटिटी बताता हो तो जत्थावाचक, लिमिट बताता हो तो मात्रा सूचक, और अगर कोई प्रोनाउन बताता हो तो वो सर्वनामिक विशेषण, बरोबर ना। तो इस तरह से आपको एग्जाम में भी ये पूछा जाता है। तो इसलिए आपके टेक्स्ट बुक में भी जो ये पॉइंट दिया हुआ है, छोटा सा पॉइंट, उसे एक बार अच्छी तरह से रीड कर लो तो ये पॉइंट और अच्छी तरह से क्लियर होगा। फिर जो GUJARATI GRAMMAR के दूसरे पॉइंट्स हैं वो अब हम लोग अगले वीडियोस में देखेंगे। Okay, thank you.